बॉलीवुड एक्टर रितेश देशमुख ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि धर्म को खतरे में बताने वालों की खुद की पार्टी खतरे में है और वह अपनी पार्टी और खुद को बचाने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। लेकिन रियल लाइफ में अलग-अलग किरदार निभाने वाले actor रितेश देशमुख real life में बीजेपी पर इतना गुस्सा क्यों हो रहे हैं? दरअसल रितेश देशमुख अपने छोटे भाई और कांग्रेस के उम्मीदवार धीरज देशमुख के प्रचार के लिए रविवार को लातूर पहुंचे थे। इस दौरान रितेश ने जो भाषण दिया वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस भाषण में रितेश देशमुख कहते हैं, भगवान कृष्ण का जिक्र करते हुए कि कर्म ही धर्म है, लगन से कर्तव्यों का पालन करना कर्म है और वही धर्म है जो लोग ईमानदारी से काम करते हैं वो धर्म को मूर्त रूप देते हैं, लेकिन जो लोग काम नहीं करते वो धर्म को ढाल के रूप में उपयोग करते हैं। इसके बाद रितेश देशमुख ने कहा कि राजनीतिक दल दावा करते हैं कि धर्म खतरे में है, लोगों से धर्म को बचाने और धर्म की रक्षा करने का आह्वान करते हैं। असल में ये दल धर्म की आड़ में अपनी ज़रूरतों को छिपाकर अपने राजनीतिक हितों के लिए सुरक्षा की मांग करते हैं। रितेश ने कहा कि धर्म खतरे में नहीं है, उनका दल खतरे में है और इसलिए धर्म को बना रहे हैं। आपको बताते चले कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री विलास राव देशमुख के तीन बेटों में से दो बेटे चुनावी मैदान में हैं और तीसरे बेटे उनके रितेश देशमुख जो कि एक्टर हैं। रितेश के छोटे भाई धीरज देशमुख को कांग्रेस ने लातूर ग्राम से उम्मीदवार बनाया है, जबकि उनके बड़े भाई अमित देशमुख को उद्धव ठाकरे की शिवसेना से टिकट मिला है। लातूर सिटी विधानसभा से चुनावी मैदान में दोनों भाई हैं। अब महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीटों के लिए एक ही चरण में 20 नवंबर को मतदान होगा और वोटों की गिनती होगी 23 नवंबर को। तो इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम है आफिया।